हेलो प्रेंड्स, नमस्कार, मारी चैनल पर तमारू स्वागत छे आजे आपणे हरी भरी, हरी आडी, लिली भाजी नी भाखरी बनावीशू आ भाखरी खुबोज पोष्टिक अने स्वादिस्ट बनेशे रोजनी रूटीन भाखरी करता आ भाखरी गणी टेस्टी बनेशे अने नाना मुटा दरेक ने पसंद आउशे तो चालो सरू अत करिये, रेसिपी पसंद आवे तो चैनल सब्सक्राइब नो करेल होई तो जरूर कर जो वीडियो लाइक अने शेर कर जो अने बेल आइकोन ने प्रेस कर जो जेथी मारा आवनारा वीडियो नू नोटिफिकेशन मड़ी जाए तो हरियाडी भाखरी बनाव माटे पालक, कोथ मेर, खवनों जाडो लोट अने जिनो लोट तल आदू लसन मर्चू अने तेल जोई से तो में या गेसोन करी अने एक पेनमा बेटेबल स्पून तेल उमेरी उशे तेल गरम थे जाए पछी आदू लसन मर्चानी पेस्ट उमेरी शो छसात कडी लसन एक इंचा दूनो टुकडो अने एक लिलू मर्चू तो लिलू मर्चू तमारे टिखास नी जरूर्यात प्रमाणे लेव तो आपड़े आ पेस्ट ने एक आत बे मिनिट माटे सात ड़ी लाईशो गेसनी फ्लेम तिमी राखी शो तो एन्ट सतत चलावता रहे शो हवे मा आपड़े पालक हुमेरी देशो तो पालकने दोई अन्यने नितारी पशेने चेनी सुधारी लिती छे तो एन्ये आपड़े वे तेलमा सात ड़वा निशे गेसनी तिमी फ्लेम पर पालक सोफ्ट थाए त्यां सुधी आपड़े ने थवा देशो सतत चलावता रहे शो तो बेतन मिनिट माज पालक सरस रिते तेलमा सात ड़वे शारी रिते सोफ्ट थाई गई छे तो आपड़े ने निचे लाई ले ले शो अवे एक वाषण मा कवनो पाखरी नो लोट जाडो जी होई छे ते एक बाउल लितो छे अने रोटली नो जिनो एक बाउल लितो छे तो आ बन्ने थाईने 200 ग्राम लोट छे अने मिठू स्वादमुजब मिठू पछी आपड़ेमा तल उमेरी शो एक टीस्पून तल अवे अजमो एक टीस्पून अजमो आथे थी मसडी अन्या भाखरी ना लोट मा आपड़े उमेरी दैशो अवे कोथ मीर बे टेबल स्पून जिनी कट करेली उमेरी दैशो अने बदू येमा मिक्स करी लाईशो अवे अपड़े जी पालक ने गुक करी शे ते एमा उमेरी दैशो तो वेमा आपड़े एक्स्ट्रा मोयन नाखवानी जरूर नथी कानके अम्मा आपड़े तेल उमेरी लोट छे अने पाणी पन आपड़े जरूर परसे एमा जो उमेरी शो अने लोट मा MIX करी एन आपड़े लोटने सारे रिते बाधी लएशू तो आ लोट भाखरी नोशे एटले आपड़े थोड़ो कड़क टज राखवानो शे एटले पाणी नी जरूर वधारे नही पड़े तो एक वार आपड़े शारे रिते मिक्स करी लएशू तो वे थोडुक पाणी लई अना आपणे वस्थोडु जरार कईद लेवानुशे वजारे लोट टिलो न थाई ए आपणे धेन राखवानुशे अने लोटने सारी रित्ते मस्डी अने बाधि लई शू आलोटने राखवानो पन नती तरोते आपणे नी भाखरी बनावानी शे तो अजु थोड़ा पाणी नी जरूर लाग्ये शे तो एक चमची जेटलू पाणी आपणे लेशू अने यहमा मिक्स करी अने आपणे इने सारी रिते बाधि लेशू अने यहना एक सर्खा भाख करी लेशू अपणे जेवी नानी मोटी भाखरी राखवी ओ ए प्रमाणे आनना भाख करी लेशू अने यहना सरस्री ते यहना लुगवा करी अना आपणे यहन भाखरी ने वणी लेशू बाडको जे आरे साधी भाखरी नक हाता होई તેરે આવી હર્યાળી ભાખરી બનાવી ને આપશો તો ઓશે ઓશે ખાઈ લે શે પાલકના ફાય્દા કણા છે મારી ચેનાલ પરમે પાલક ખીચડી નો વિડીઓ પણ અપલોડ કરી લો છે તે તમે જોઈ સકો છો પાલકમ વિટામીન સ આયન અને કેલ્શ્યમ સારી માત્રા મા હોય છે એટલે વિટામીન E હોવાથી આખોની રોસની પણ શારી થાય છે પાલખમાં આયન તત્વ વધારે હોવાથી જેને લોઈની કમી હોય તેને પાલખ ખાવાથી પૂરી થાય છે પાલખમાં ફાઇબર પણ વધારે હોવાથી આપણુ પાચન તંત્ર પણ સારુ થાય છે તો દેખાય શન એકદમ ગ્રીન ગ્રીન પાખરી અવે આપણેને શેકવાની છે તો લોટી ગરું થા એટલે પાખરી રાખી શુ એનમ ખાસ ધ્યન રાખવાનું કે પાખરી આપણે ગેસની તીમી ફલેમ શેકવાની તો જ સારી શેકાય અને કાચીનારે અને દાજી પણના જાય તવે આપણે પ્રેસકરી આને કપડું પણ નાવી શકો પણ આપણે પશી એમાં ગી લગાવી શો તો આવીરીત આપણે બધી ભાખરી શેકી લઈ શો ગેસની ફ્લેમ જરુને આપણે દઈ ને ભાખરી ખાઈ શકાય માખણ લગાવી ને કે ઘી લગાવી ને પણે એન્જોઈ કરી શકાય અને બાળકોને તો નવિન્ત લાગશે કાણ કે રૂટિન ભાખરી નથી ખાતાવતા બાળકો તો આવી ભાખરી ખાય ને અને કલાર્ફૂલ ભાખરી ખાવાની મજે આવુશે